हेलो नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली क्या हुआ है कि पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी बैठी, जिस स्टैंडिंग कमेटी ने अपनी report the for the denotified nomadic and semi nomadic tribe, जिस रिपोर्ट के अंदर उन्होंने बताया कि भारत सरकार द्वारा जितने भी प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं इन कम्युनिटियों के लिए वो कंप्लीटली इनफेक्टिव है, क्योंकि यहाँ पर प्रॉपर रूप से इंप्लीमेंटेशन नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा उसको समझेंगे, पर उसके पहले इसकी चीज के ऊपर बात करते हैं कि एक्चुअल में ये ट्राइब है कौन। तो पहले बात करते हैं Denotified ट्राइब के बारे में। हुआ क्या था, अंग्रेजों का समय था। अंग्रेजों के समय की जब मैं बात करूं तो उस समय पर कुछ ट्राइबल कम्युनिटी को with a series of act, जैसे कि क्रिमिनल ट्राइब एक्ट और ऐसे कई सारे एक्ट निकाले गए थे, जिनके जरिए कुछ ट्राइबल कम्युनिटी को बॉर्न क्रिमिनल नोटिफाई किया गया था। जब भारत आजाद हुआ तो इन ट्राइबल कम्युनिटी को यहां से डी नोटिफाई किया गया। इस कारण से ट्राइबल कम्युनिटी Denotified tribes कहलाती है। वहीं एक और प्रकार की कम्युनिटी जिनका मैं नाम ले रहा हूं वो है nomadic and semi nomadic tribes. Nomadic and semi nomadic tribe क्या होती हैं? ये वो ट्राइबल कम्युनिटी होते हैं जो एक जगह से दूसरी जगह जाकर काम करते हैं। कई बार आप देखोगे ना तो कुछ कम्युनिटी ऐसी होती हैं, कुछ ट्राइबल कम्युनिटी ऐसी होती हैं जो एक जगह पे नहीं रहती हैं, जो एक जगह से दूसरी जगह जा जाकर काम करते हैं। ऐसे प्रकार के जो लोग होते हैं उन्हें हम लोग nomadic and semi nomadic community कहते हैं। अब हुआ क्या कि 2006 के अंदर एक कमीशन बैठी, जिस कमीशन का नाम था national commission for denotified nomadic and semi nomadic tribes, जिसे उस समय पर हेड कर रहे थे बालकृष्ण सिद्धराम रेनके। इस कारण से इस कमीशन का नाम रेनके कमीशन भी कहा जाता है। इस कमीशन ने 2008 के अंदर अपनी रिपोर्ट रखी, जिस रिपोर्ट के अंदर यह बताया गया कि जब भारत का संविधान बन रहा था तो उस दौरान में एससी, एसटी, ये जो कम्युनिटी है, जो शेड्यूल्ड कम्युनिटी है, उन्हें ध्यान में रखा गया और उन्हें स्पेशल राइट्स दिए गए, क्योंकि उनका काफी समय से शोषण हुआ था, क्योंकि वो बैकवर्ड थे सोशली और एजुकेशनली। पर जब मैं इन Denotified, Nomadic और सेमी nomadic tribes की बात करता हूं तो एक्चुअल में ये भी सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड है। पर जब कॉन्स्टिट्यूशनल मेकर संविधान लिख रहे थे तो उनकी नजरों से ये कम्युनिटी कहीं ना कहीं दूर रह गई, जिसके कारण से इनको इनके स्पेशल अधिकार नहीं मिल पाए। और आज मैं बात करूं तो ये कम्युनिटी के जो लोग हैं वो लगभग 10.74 करोड़ हैं according to the census of 2001। तो इनको अधिकार देने की बात इस कमीशन के अंदर की गई थी। 2014 के अंदर एक और कमीशन आई, जिस कमीशन ने बताया कि टोटल बारह सौ बासठ कम्युनिटी ऐसी हैं जो कि Denotified, Nomadic और सेमी nomadic कम्युनिटी के अंदर बिलोंग करती हैं, जिनमें से अधिकतर कम्युनिटी कहीं ना कहीं एससी, एसटी और ओबीसी के अंदर गिन ली गई है। पर पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने बाद में यह बताया कि अभी भी 269 कम्युनिटी ऐसी हैं जो कहीं पे भी रिजर्व्ड नहीं है। मतलब 269 Denotified कम्युनिटीज अभी भी ऐसी हैं जो कहीं पर एससी, एसटी या ओबीसी के अंदर नहीं आती, मतलब इनको कोई स्पेशल राइट्स नहीं मिलते, जिसके कारण से इनको अपनी लाइफ में काफी डिफिकल्टी फेस करनी पड़ती है।
इसी कारण से भारत सरकार द्वारा कई सारे प्रोग्राम चले गए। उन प्रोग्राम के रिव्यू के लिए रिसेंटली एक कमेटी बैठी थी और उस कमेटी ने अपने रिकमेंडेशन दिए। उन कमीशन को हम लोग समझेंगे, उन रिकमेंडेशन को भी हम लोग समझेंगे, बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ मेरे साथ टेन टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। क्लास की अपडेट पीपीटी पीडीएफ आपको यहाँ पे मिल जाती है। इसके अलावा रोज सुबह आठ बजे द हिंदू एनालिसिस की क्लास मेरे द्वारा लाइव ली जाती है, आप वहां पर ही मेरे साथ में जुड़ सकते हो। और दोस्तों अगर आप लोग को Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना है तो इट्स हाई टाइम। अभी आप लोग अगर सब्सक्रिप्शन लेते हो और कोड यूज करते हो एस आर सी टेन, तो आप लोगों को मेरे द्वारा personally one on one mentorship मिलेगी। साथ में टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मेरा कॉन्टैक्ट नंबर अवेलेबल है, आप वहां पर ही मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हो फॉर, uh, फर्दर डिटेल्स। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं स्टैंडिंग कमेटी ने क्या अपने रिकमेंडेशन दिए। तो एक्चुअल में हुआ क्या कि अभी रिसेंटली एक स्टैंडिंग कमेटी बैठी थी on social justice and empowerment, जिसे हेड कर रही थी रमा देवी, और इन्होंने इकतीसवीं पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी की जो रिपोर्ट है वो पार्लियामेंट के सामने रखी, जिसके अंदर इन्होंने बताया कि दो बड़ी प्रॉब्लम हमको denotified community, semi nomadic tribe और nomadic ट्राइब के जितने भी प्रोग्राम स्कीम चल रही है उनके अंदर देखने को मिलती है। पहली प्रॉब्लम जो है वो ये है कि कई सारी स्कीमें चलाई जाती हैं इंश्योरेंस के लिए, हेल्थ इंश्योरेंस कवरेज देने के लिए इन कम्युनिटी को, इन कम्युनिटी को कोचिंग देने के लिए, इन कम्युनिटी को एजुकेशन देने के लिए, प्रॉपर हेल्थ फैसिलिटी और लाइवलीहुड देने के लिए। जो स्कीमें चलाई जाती हैं उन स्कीमों के तहत यह कहा गया था कि 2021-22 से लेकर 2025-26 के बीच में 200 करोड़ रुपए तक का खर्चा यहां पर किया जाएगा। पर पहले ही वर्ष 2021-22 के अंदर एक रुपया भी खर्च नहीं किया गया, ऐसा इस स्टैंडिंग कमेटी ने बताया। इवन जो पिछली बार 2021-22 में टोटल पांच साल में 200 करोड़ रुपए खर्च करने थे, 2021-22 के अंदर जो बजट निकला था वो 50 करोड़ का था, जिसमें से एक भी रुपया खर्च नहीं किया गया। वहीं ठीक अगले साल हो सकता था कि गवर्नमेंट के मन में ऐसा हो कि यार हम लोग और ज्यादा काम करेंगे, पिछली बार नहीं कर पाए, तो वो चीज हमको देखने को नहीं मिली, क्योंकि बजट के अंदर ही गवर्नमेंट का एटीट्यूड दिख गया और 50 करोड़ से 28 करोड़ के ऊपर ये लोग आ गए। 2022-23 के अंदर जो बजट आउटले था वो 28 करोड़ का था, जिसके बाद ये कहा गया कि यहां पर प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन इन सारी स्कीम प्रोग्राम का नहीं हो रहा है। इवन कई सारी स्कीम प्रोग्राम वगैरह के इंप्लीमेंटेशन के लिए development and welfare board for denotified nomadic and semi nomadic communities बनाई गई थी। एक बोर्ड है, इस बोर्ड का काम है जितने भी प्रोग्राम वगैरह उनको इंप्लीमेंट करना। अब हुआ कुछ ऐसा कि मैंने बताया कि बारह सौ बासठ कम्युनिटीज ऐसी हैं जो कि इन कम्युनिटी को बिलोंग करती हैं, जो Denotified है, जो nomadic है, जो seminomadic है। इनमें से 269 कम्युनिटी ऐसी हैं जो अनरिजर्व्ड है। इन 269 कम्युनिटीज को कहा गया कि यार इनको भी एससी, एसटी या ओबीसी के अंदर कहीं ना कहीं डालना पड़ेगा ताकि इनको इनके स्पेशल राइट्स मिले, और उस चीज के ऊपर काम कर रही थी ये बोर्ड। पर अभी तक इस बोर्ड द्वारा एक भी डिसीजन नहीं लिया गया, मतलब एक भी कम्युनिटी को किसी भी रिजर्व क्लास के अंदर नहीं डाला गया।
जो एक दूसरी प्रॉब्लम बताई गई। अब थोड़ा सा इस बोर्ड के बारे में बात करते हैं कि ये बोर्ड क्या है। बोर्ड जो है इसकी स्थापना हुई थी एक्चुअल में 2018 की कहानी है। 2018 के अंदर एक पार्लियामेंट्री कमेटी बैठी और उसने अपनी रिपोर्ट दी, जिस रिपोर्ट के अंदर ये कहा गया कि जितनी भी Denotified ट्राइबल्स हैं, जितने भी nomadic और seminomadic कम्युनिटी हैं, उनके लिए हमको एक परमानेंट कमीशन बैठानी चाहिए जो परमानेंट कमीशन कंप्लीटली इन कम्युनिटी के लिए काम करे। पर फिर एक और विचार आया। विचार क्या आया? मैंने बताया बारह सौ बासठ कम्युनिटीज हैं जो इनको बिलोंग करती है, जिनमें से 269 कम्युनिटीज ऐसी हैं जो अनरिजर्व्ड हैं, पर बची हुई 993 कम्युनिटीज तो अभी भी ऐसी हैं जो एससी, एसटी और ओबीसी को बिलोंग करती है। अब अगर हम लोग एक परमानेंट कमीशन बनाएंगे इनके लिए, तो इनके लिए तो पहले ही national commission for schedule caste, national commission for backward class, national commission for schedule tribe, ये ऑलरेडी है, जिसके कारण से जो परमानेंट कमीशन है उनके इंटरेस्ट जो है वो कहीं ना कहीं कॉन्फ्लिक्ट में आ जाएंगे। इस कारण से कहा गया कि एक परमानेंट कमीशन नहीं बना सकते, तो एक नई बोर्ड बनाई गई, जिस बोर्ड का नाम दिया गया D W B D N C, जो कि सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के तहत बनी under the ministry of social justice and empowerment. इसका काम था जितने भी वेलफेयर प्रोग्राम चलाए जाएंगे फॉर दिस कम्युनिटी उनको इंप्लीमेंट कराना। ये बनी फरवरी 21, 2019 के अंदर विथ भीखू रामजी इराते इसके जो फर्स्ट चेयरमैन के रूप में थे। बाद में 2022 के अंदर, मार्च 2022 के अंदर डीओपीटी द्वारा एडवर्टाइजमेंट इशू किया गया और कहा गया कि अब हम लोग यहां पर इस बोर्ड के लिए नए एम्प्लॉयर्स जो है वो हायर कर रहे हैं। और उसके बाद में ये कमीशन जो है वो काम करना शुरू की, पर इस कमीशन द्वारा अभी तक प्रॉपर डिसीजन जो है वो नहीं आए। वहीं अगर मैं बात करूं तो ये कम्युनिटीज वैसे तो कॉन्स्टिट्यूशनल मेकर के समय पर जब संविधान लिखा गया तो उस समय पे कहीं ना कहीं नजरों से दूर हो गई, उस समय पर ध्यान में नहीं आया कि इनके लिए भी कोई स्पेशल प्रिविलेज होना चाहिए। पर आज़ादी को इतने साल हो गए तब भी ये कम्युनिटी हमको क्यों नहीं दिखी? क्योंकि इन कम्युनिटी का प्रॉपर रूप से पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन नहीं है, ये पॉलिटिकली क्वाइट है, कोई इनकी तरफ से इनकी बात रखने वाला नहीं है, कोई प्रॉपर लीडर ऐसा नहीं है जो यहां पर देखने को मिले। इनके पास में लेक ऑफ वोकल लीडरशिप है। इवन कोई भी ऐसा नेशनल लीडर अभी तक नहीं है जिन्होंने इन कम्युनिटी को पेट्रोनेज दिया हो। इस कारण से इन कम्युनिटी को अक्सर हमको देखने को मिलता है कि ये जो मेन स्ट्रीम है उनसे बाहर ही रह जाते हैं, इनको जो स्पेशल प्रिविलेजेस हैं वो मिल नहीं पा रहे हैं। ऐसी कंडीशन के अंदर इन कम्युनिटीज को स्पेशल प्रिविलेजेस देने के लिए कई सारी कमीशन ने रिकमेंडेशन भी दिए। आपको ये सारी कमीशंस देखने को मिलेगी जिन्होंने आज़ादी के दौरान से 1947 के अंदर क्रिमिनल ट्राइब इंक्वायरी कमेटी बैठी थी, तब से रिकमेंडेशन आ रहे हैं और आज तक रिकमेंडेशन बस आ ही रहे हैं, पर अभी तक प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन किसी भी चीज का नहीं देखने को मिला है। अभी तक इन कम्युनिटी का प्रॉपर रूप से ग्रोथ देखने को नहीं मिला है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करो, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे एसआरसीडीएन कमेंट करो। Unacademy के ऊपर अभी ऑफर अवेलेबल है जहां पर एक और डेढ़ साल के सब्सक्रिप्शन के लिए आपको डेढ़ महीने का सब्सक्रि-, तीन महीने का एक्स्ट्रा एक्सटेंशन और साथ में दो और तीन साल के सब्सक्रिप्शन के लिए छह महीने का एक्सटेंशन आपको मिलने वाला है। आपको करना कुछ नहीं है, जाना है Unacademy के ऊपर सब्सक्राइब करना है, कोड यूज करना है एस आर सी टेन, जिसके बाद आप लोगों को मेरे द्वारा personally one on one mentorship मिलेगी। इसके अलावा Pathfinder current affairs का एक अलग से टेस्ट सीरीज चल रही है Unacademy के ऊपर, आप इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हो। तीस मिनट की पच्चीस एमसीक्यू की ये टेस्ट सीरीज है जो कि हिंदी इंग्लिश दोनों के अंदर है, ठीक है, जहां पर मैगजीन और Unacademy नोट्स से रिलेटेड आपको जो चीजें हैं वो मिलेगी अगर आप फर्स्ट से थर्ड रैंक के बीच में आते हो तो, ठीक है। इसके अलावा आपके लिए एक Unacademy स्टोर पहले जो दिल्ली में खुला था वैसा ही एक जयपुर में भी खुला, उसका एड्रेस कुछ इस तरीके से है। अगर आप लोग जाना चाहते हो तो आप बिल्कुल से जा सकते हो, है ना, अगर आप जयपुर के आसपास रह रहे हो तो, है ना। इसके अलावा आप लोग हमारे साथ में बिल्कुल से Unacademy के ऊपर जुड़ सकते हो। यहाँ पर आपको कई सारे बेहतरीन प्रिपरेशन जो है वो कराई जाती है, इंटरव्यूज से लेके आपके मेन से लेके प्रीलिम्स तक सब कुछ पढ़ाया जाता है। तो जाओ Unacademy को सब्सक्राइब करो, कोड क्या यूज करना है दोस्तों, एस आर सी टेन। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद जय भारत।